तो दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि प्रेगनेंसी पैकेज के बारे में कि स्टार्टिंग में फर्स्ट प्रेगनेंसी है या सेकंड प्रेगनेंसी है तो स्टार्टिंग में कौन कौन से test जो है ज़रूरी है, कौन से test आपको कराने चाहिए। तो आज की वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि प्रेगनेंसी के स्टार्टिंग में आपको कौन कौन से test जो है ज़रूरी है, वो पूरा पैकेज, ताकि आपको बार बार जो है Blood ना देना पड़े, एक पूरा पैकेज जो है उसके बारे में डिस्कस करेंगे जो एक को अच्छे आपको एक अच्छे प्राइस पे मिल जाए और वो आप स्टार्टिंग में जो है करा सके। तो दोस्तों मेरा नाम है मनीष कुमार, आप देख रहे हैं हमारा pathlabs चैनल। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आप लोग नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। हमारे चैनल पे काफ़ी सारे जो वीडियोस हैं blood test से रिलेटेड कि कौन सा test आपको कब कराना चाहिए, क्या क्या प्रिकॉशंस हैं, वो सारी चीज़ें दी हुई हैं, आप test सर्च कर सकते हैं। फिर भी आपकी कोई क्वेरी है तो आप हमें कमेंट्स कर सकते हैं, या जो डॉक्टर लाल pathlabs का कस्टमर केयर है वहाँ पे आप कॉल कर सकते हैं। तो चलिए आज वीडियो स्टार्ट कर रहे हैं, जो कि हमने टॉपिक बनाया है आज प्रेगनेंसी जो है उसके लिए। तो प्रेगनेंसी पैकेज वन के बारे में हम डिस्कस कर रहे हैं फॉर जनरल हेल्थ चेकअप, यानी कि एक routine health checkup, first pregnancy है या सेकंड है। जैसे आपको कंफर्म हुआ है कि प्रेगनेंसी है तो आपको स्टार्टिंग में डॉक्टर क्या test एडवाइस करेगा। तो एक पूरा पैकेज बनाया हुआ है। कई जगह क्या होता है कि कुछ test अभी करा दिए, कुछ बाद में करा दिए, तो आपको बार बार Blood ना देना पड़े। जो test एक टाइम पीरियड पे ज़रूरी है वो तो होने ही है, जैसे ड्यूअल मार्कर है, क्वाड्रपल है, जो होने हैं वो तो होने ही है, लेकिन एक स्टार्टिंग में जो है आपको कौन से जो है test कराने चाहिए उस चीज़ के बारे में हम इस वीडियो में डिस्कस कर रहे हैं। तो इसकी थोड़ी सी एक बार हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए ये जो है पैनल का नाम है प्रेगनेंसी पैनल वन के नाम से। इसका जो आ, मैं आपको test कोड बता दूं, डब्ल्यू पी ज़ीरो वन। ये आपके आप लाल, लाल pathlabs के किसी भी ब्रांच, किसी भी सेंटर पे जाएंगे तो ये वहाँ पे रजिस्टर्ड हो जाएगा। आप test कोड बताएंगे तो आपको अच्छे से जो है पता चल जाएगा। अभी इसके बारे में इसके कंपोनेंट्स आप देखिए, 84 कंपोनेंट्स है इसमें, यानी कि 84 जो है test इसमें इंक्लूड किए गए हैं, इंक्लूडिंग सीबीसी वगैरह सब। आप सिंपली इसका जो रिपोर्ट्स है वो भी चेक कर सकते हैं। अभी थोड़ा कोई नेट का इशू है इस वजह से नहीं आ रहा है, लेकिन यहाँ आप क्लिक करके सैंपल रिपोर्ट जो है वो चेक कर सकते हैं। तो मैं आपको test बता देता हूँ इसमें। देखिए सीबीसी यानी कि Blood काउंट्स, ये तो रूटीन चेकअप है, ये तो बीच-बीच में होता रहेगा, लेकिन ये जिसमें हीमोग्लोबिन वगैरह आता है तो प्रेगनेंसी में हीमोग्लोबिन वगैरह आपका जो है डॉक्टर बार-बार चेक कराता रहेगा। तो ये तो इसमें इंक्लूड किया ही गया है। दूसरा है Blood ग्रुप। Blood ग्रुप एक बार ही test होता है। कई बार क्या होता है कि आप बोल देते हैं कि मैंने पहले कराया हुआ है, मेरा जो Blood ग्रुप ये है, तो ऐसे डॉक्टर उस पर विश्वास नहीं कर सकता क्योंकि उसको रिपोर्ट चाहिए। आपके पास अगर आपकी रिपोर्ट्स है पुरानी तो वो दिखा सकते हैं। अगर आपके पास रिपोर्ट नहीं है और आप वर्बली बोल रहे हैं डॉक्टर को तो डॉक्टर नहीं करेगा, क्योंकि वो किसी भी टाइम पे रिस्क नहीं लेता है प्रेगनेंसी में। अगर आपको प्रेगनेंसी है तो डॉक्टर कभी भी रिस्क नहीं लेगा, वो आपका test दोबारा कराएगा। थर्ड नंबर है आयरन स्टडी, जो कि आपको हीमोग्लोबिन की अगर कोई कमी है तो कोई डेफिशिएंसी है तो उससे रिलेटेड है। और नेक्स्ट है H P L C haemoglobin electrophoresis, ये भी जो है आपका एनीमिक पेशेंट है, यानी कि हीमोग्लोबिन कम चल रहा है तो उससे रिलेटेड test है, तो ये भी ज़रूरी है। उसके बाद आपका आता है H I V. H I V जो है एक इम्पोर्टेंट test है जो कि प्रेगनेंसी में कराया जाता है। कूम test, ये भी एक डिजीज़ होती है, अगर ये पॉजिटिव होता है तो इसमें बेबी को कुछ प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। हेपेटाइटिस बी, हेपेटाइटिस बी भी डॉक्टर चेक कराएगा। फॉलिक एसिड आपका कहीं बढ़ा हुआ तो नहीं है। रुबेला, ये हार्मोन्स के test हैं, ये भी डॉक्टर कराएगा। यूरिन रूटीन आपका बार बार होता रहेगा। शुगर फास्टिंग भी आपको बार बार कराना है। उसके बाद है विटामिन बी ट्वेल्व, तो बी ट्वेल्व भी आपका एक बार डॉक्टर चेक करेगा। विटामिन डी थ्री भी और टी एस एच भी, ये सारे test इसमें इंक्लूड है। तो ये आपने हो सकता है डॉक्टर इसमें से कुछ test ना लिखे, ना लिखता है, जैसे कि फॉलिक एसिड नहीं लिखेगा डॉक्टर, रुबेला नहीं लिखेगा आपका, और हो सकता है vitamin B twelve D three ना लिखे, कूम test रिक्वायर्ड हो तो ही लिखे। लेकिन क्या है कि आप अगर पैकेज कराना चाह रहे हैं, आप अफोर्ड कर सकते हैं, तो आप स्टार्टिंग में ही पूरा पैकेज करा लें जिसमें कि सारे जो कंपोनेंट्स हैं, जो सारे test हैं वो इंक्लूड हो जाएंगे। जैसे कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, सीबीसी से लेकर और ये लास्ट विटामिन डी तक, इतने सारे जो है test इसी में इंक्लूड। अगर आप इंडिविजुअल अलग-अलग कराएंगे तो आपको काफ़ी कॉस्टली भी पड़ेंगे। तो ये अभी डिस्काउंटेड ऑफर है, सेवन ट्रिपल ज़ीरो, सात हज़ार रुपये का ये पैकेज है, जिसमें कि आपके जो सारे जो ये test हैं ये कवर हो जाएंगे। दूसरा इसमें sugar fasting, vitamin B twelve है, और जो भी test है उनके लिए फास्टिंग की रिक्वायरमेंट नहीं है, लेकिन दो test इसमें ऐसे हैं जिनके लिए फास्टिंग की रिक्वायरमेंट है। तो ट्वेल्व आवर्स फास्टिंग करके तब आप ये test कराएं तो सारे एक साथ हो जाएंगे, उसमें कोई इशू नहीं है कि आपने फास्टिंग में जो ये सारे test कराएं तो उसमें जो रिजल्ट है वो बेटर आएंगे। आप जो सैम्पल रिपोर्ट है इसका वो भी चेक कर सकते हैं। रिपोर्टिंग टाइम इसमें सेकेंड डे आपने आज सैंपल दिया है तो नेक्स्ट डे आपको रिपोर्ट जो है कंप्लीट मिल जाएगी। तो ये था हमारा प्रेगनेंसी पैकेज वन के बारे में। बाद में दूसरी वीडियो में हम डिस्कस करेंगे प्रेगनेंसी पैकेज टू और थ्री के बारे में, क्योंकि उसमें कुछ एडिशनल test हैं जो बेबी के जो ग्रोथ्स हैं या कोई स्पेशल डिजीज़ तो नहीं है, उस चीज़ के कुछ test उसमें एक्स्ट्रा होते हैं, उसके बारे में भी बात करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो अच्छा लगा तो उसको शेयर ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।